दोस्तों गर आप उम्रान मलिक को बैदर खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों उम्रान मलिक की शांदार गेंद बाजी को देखकर सानिया मिर्जा ने दिया ऐसा बयान जिसने पूरे क्रिकेट जगत में संसनी मचा दी और आखिरकार उम्रान मलिक के बारे में सानिया मिर्जा ने क्या कहा इन सबी के बारे में आपको इसी वीडियो में बताएंगे लेगिन उससे पहले आपको क्या लगता है उम्रान मलिक शोय बक्तर का रिकॉर्ड अंतराश्ट्य क्रिकेट पे तेज गती की गेन भेक कर तोड़ सकते है या नहीं अपनी राय नीचे दिये गए कॉमेंट बॉक्स में जरूर दे दोस्तों भारत और साउथ अफरिका के बीच पांच मैचों की T20 सीरीज 9 जून से 19 जून के बीच खेली जाएगी और इस सीरीज में भारतिय टीम के कई उवा खिलारियों को खेलने का मौका मिलेगा तो वहीं कई मुक्य और अनुभवी खिलारियों को टीम से आराम दिया गया है और भारत की कप्तानी केल राहूल करेंगी वहीं साउथ अफरिका की कप्तानी तेमबा बबुमा करते हुए दिखाई देंगे गेंद डाली जिसे देख सभी हैरान हो गए और इनकी गेंदबाजी को देखकर सानिय मिर्जा भी हैरान हो गई और इन्होंने कुछ हैरत अंगेज बयान भी दे दिये जिसने पूरा क्रिकेट जगत में तहलका मचा दिया है दरसल सानिय मिर्जा ने कहाए कि उम्रान मलिक जिस तरीके से लगातार शांदार गेंदबाजी अब्यास सत्र में कर रहे है उसे देखकर लग रहा है कि भारती एक क्रिकेट के लिए ये बहुत ही बड़ी सम्मान का प अतार अब्यास सत्र में हैरत अंगेज गेंदबाजी और खतरनाक अब्यास देखने को मिल रहा है उसे देखकर लग रहा है कि भारती टीम अप पूरी दुनिया में तहलका मलिक के प्रदर्शन से मचा देगी तो वहीं मलिक ने जिस तरीके से अब्यास करते हुए शोईब पहतरीन और इतिहास रचने वाला रिकॉर्ड तोड़ कर एक नया किरतिमान हासिल किया है उसे पागिस्तान भारतीय क्रिकेट और दुनिया के सभी क्रिकेट प्रेमी हैरान हो गए और भारतीय टीम के लिए ये बहुत ही फायदमन खिलाडी है लेकिन अगर ये खिलाडी भा जस्व इतना फैल जाता है कि पूरी दुनिया इन्हें जादूगर कहने लगती और काश हो पाता कि भारतीय क्रिकेट की जगा पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में खेलने का मौका इन्हें मिल पाता लेकिन ऐसा मुम्किन नहीं हो पाया लेकिन हुमरान मलिक की शांदार गेंद पाजी के लिए और भारतीय टीम के लिए खेलने पर हार्दिक बढ़ाएं दोस्तों आपको क्या लगता है इसी सीरीज में शोय बक्तर का रिकॉर्ड टूटेगा या कभी और अपनी राय नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में जरूर देऊं रैसी शांदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद